तो चलिए आज हम लोग शुरू करते हैं 8.1 का क्वेश्चन नंबर 2 और 3 को इस video में हम लोग कंप्लीट देखेंगे। पीछे के video में आप लोग क्वेश्चन नंबर 1 का कंप्लीट video आपको देख चुके हैं, अगर नहीं देखे हो तो उसका हम प्लेलिस्ट में लिंक डाल दिए हैं, तो जाकर देख लीजिएगा, है ना, तब इस video को आपको अच्छी तरह समझ में आएगा। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 2 और 3, क्वेश्चन नंबर 2 और 3 को ईजी तरीके से हम लोग सॉल्व करेंगे, है ना। video के अंत तक जरूर बने रहिएगा और चैनल पर नहीं है तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल में एट्थ, नाइन्थ और टेंथ एन सी ई आर टी और jcert math दोनों क्लास का वाला पढ़ाया जाता है और ऑल सब्जेक्ट का। देखिए कहा है कि किसी संख्या के दोगुने में 8 जोड़ने पर 32 प्राप्त होता है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। सबसे पहले ऐसा क्वेश्चन बहुत सारे बच्चों को डाउट होता है, समझ में नहीं आता है। ट्यूशन में पढ़ाता है मास्टर, कोचिंग में पढ़ाता है, कहीं भी पढ़ता है, उसको समझ में नहीं आता। सबसे पहले आप समझिए बाबू, सबसे पहले आप क्या कीजिए, समझने का प्रयास कीजिए। आपको 110% ध्यान अगर आप यहाँ रखते हैं तो 220% बोलते हैं कि आपको समझ में आएगा। ध्यान से देखिए और समझिए। कहा है कि किसी भी संख्या का, किसी मतलब क्या, वो संख्या हमको पता है, किसी कहा गया, किसी मतलब वो संख्या हमको पता नहीं है, के दो गुने में। आप सबसे पहले उस संख्या को खोजेंगे तब ना उसका दो गुना करेंगे। पहले चीज़ें को समझिए, किसी संख्या के दो गुने में तो हमको कोई संख्या मिला ही नहीं है तो उसका दोगुना कैसे करेंगे। सबसे पहले उस संख्या को खोजना पड़ेगा। आप मैथ में खोजने का एक ही उपाय होता है, उसमें हमसे क्या करते हैं, मान लेते हैं। अब मानते क्या है, चर पद मानते हैं। चर पद कहने का मतलब A B C D E F G F G कुछ भी मान लेते हैं। ए से लेकर जेड तक आप कोई भी संख्या मान सकते हैं, इसमें कोई दोबारा नहीं है। तो सबसे पहले क्या कीजिए, आप कोई भी संख्या मान लीजिए। जैसे आपका नाम पी से शुरू है तो मान लीजिए माना हुआ संख्या पी। आपका नाम Q से शुरू है तो माना, मान लीजिए माना हुआ संख्या Q है। आपका नाम एस से शुरू है तो मान लीजिए माना हुआ संख्या एस है। तो किसी भी संख्या कहा गया है तो हम मान लेंगे, है कि नहीं। तो यहाँ पर आराम से सॉल्व कीजिए और मान लीजिए कि माना वह संख्या, वह संख्या क्या है, वह संख्या x है। क्या है, x है, वह संख्या x है। आप कुछ भी मान सकते हैं, जरूर नहीं है। आप यहाँ y भी मान सकते हैं, z भी मान सकते हैं, a भी मान सकते हैं, b भी मान सकते हैं। ए टू लेकर जेड तक ऑल अल्फ़ाबेट में से जो भी आपको मानना है मान सकते हैं, जरूरी नहीं है। लेकिन मास्टर सब में दिमाग में भर देता है ना कि हमेशा एक्स ही माना जाता है, ये गलत बात है। आपको भले किताबों में एक्स बराबर मिल जाएगा, लेकिन आप मान कुछ भी सकते हैं। तो कोई भी संख्या मान लीजिए एक्स, आप कहा कि किसी संख्या के दोगुने में, अब तो वह संख्या मिल गया एक्स है कि नहीं। अब इसका दोगुने में आप देखिए, हम, अब हम करते हैं प्रश्न अनुसार। प्रश्न अनुसार का कहने का मतलब होता है अब हम जैसे जैसे प्रश्न कहेगा हम वैसे वैसे करते जाएंगे, है ना। कहे कि किसी संख्या के दोगुने में, यानी संख्या मेरा क्या मिला एक्स, इसके दो गुने में मतलब हम दो से इसको क्या करेंगे, दो से गुना कर देंगे। दो गुने में आठ जोड़ने पर, तो इसमें आठ जोड़ दीजिए, पहले कोई संख्या था उसमें हम दो गुना कर दिए, दो गुना कर दिए, अब आठ जोड़ दिए, आठ जोड़ने पर कहा है ना, आठ जोड़ने पर तो बोल रहे बत्तीस प्राप्त होता है। जितना प्राप्त होता है आपको बराबर के उधर उतना लिखना है। बत्तीस प्राप्त होता है तो बराबर को उधर हमको क्या लिखना है, बत्तीस लिखना है। अब दो को एक्स से गुना कीजिए, आपका कितना हो जाएगा टू एक्स, है ना। अब ये बत्तीस का बत्तीस, क्वेश्चन नंबर एक में तो आपको सिखाया गया था कि इसमें से चर का मान कैसे निकाला जाता है। तो ये प्लस आठ जो आपको दिख रहा है बराबर को उधर भेज देंगे, आपका हो जाएगा माइनस आठ। और यहाँ से आप एक्स का मान निकालिए तो बत्तीस में आठ जाएगा तो बचेगा आपका चौबीस, और यहाँ दो जो गुना में है ना, यही बराबर के इधर आके क्या हो जाएगा भागे में, तो दो से काट दीजिए, दो एकम दो और बारह दूना चौबीस। इस प्रकार से कह सकते हैं कि एक्स समान क्या आएगा बारह। तो बोल रहा है कि वह संख्या ज्ञात कीजिए, तो हम अतः करके लिख सकते हैं एक्स का मान क्या आया बारह, और वह क्या माने थे हम एक्स माने थे, अतः वह संख्या बारह है। वह संख्या क्या है बारह है, और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। इजीली वे में समझाने के प्रयास कर रहे हैं, उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे, है ना। इसी प्रकार से सेम टू सेम हम दूसरे क्वेश्चन को भी बनाएंगे। अब देखिए question number two, question number two same to same question number एक जैसा है, है ना। देखिए ध्यान से देखिए, बोल रहे हैं किसी संख्या के एक तिहाई में, यहाँ भी बोल रहे हैं किसी संख्या के, मतलब हमको कोई संख्या पता है नहीं, इसमें भी मानना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग मान लेते हैं, माना वह संख्या, आराम से मानिए, वह संख्या x है, क्या है x है, तो हम क्या मान लिए x। बोल रहे हैं एक तिहाई में, मतलब इस संख्या के एक तिहाई में। चलिए करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ करिए प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार इस संख्या के एक तिहाई में, एक तिहाई का मतलब समझते हैं एक बटे तीन से गुना कीजिए, दो तिहाई मतलब दो बटे तीन, तीन तिहाई मतलब तीन बटे तीन, एक चौथाई मतलब एक बटे चार। एक तिहाई में पाँच बटे दो घटाने पर, तो चलिए पाँच बटे दो घटा दीजिए, पाँच बटे दो घटा दिए तो बोल रहे हैं तीन बटे दो प्राप्त होता है। जितना प्राप्त होता है उसको लिखिए बराबर के दाहिना साइड में। ये बन गया आपका समीकरण। इसको सॉल्व कीजिए, x को एक से गुना करेंगे तो आपका हो जाएगा x और बटे तीन का तीन, इधर पाँच बटे दो का पाँच बटे दो, और ये माइनस पाँच बटे दो बराबर को उधर जाएगा तो आपका हो जाएगा प्लस पाँच बटे दो हो जाएगा। इसको कीजिए x बाई तीन का x बाई तीन इक्वल टू दो दो का लघुत्तम ले लीजिए, दो दो का लघुत्तम कितना हो जाएगा आपका दो, दो एकम दो, एक बार में कटा, एक को पाँच से गुना करेंगे पाँच एकम पाँच, इस प्रकार से दो एकम दो, पाँच नहीं होगा सॉरी यहाँ पर तीन होगा क्योंकि यहाँ तीन बटे दो था, तो यहाँ आपका कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा सॉरी।
दो एकम दो, फिर पाँच एकम पाँच। चलिए इधर एक्स बटे तीन का एक्स बटे तीन रहने दीजिए, पाँच और तीन को जोड़ देंगे तो आपका हो जाएगा आठ बटे दो, दो से काटिए, दो एकम दो और दो चकम आठ, है ना, यहाँ काट दीजिए। इसके बाद आप गुना कर दीजिए, देखिए एक्स को एक से गुना करेंगे तो एक्स हो जाएगा बराबर तीन को चार से गुना करेंगे तीन चौक कितना हो जाएगा बारह। आपको पता है ना कि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन जैसे आप लोग को बताए थे, इसका अंश को दाहिना साइड के हर के साथ और एल एच एस के हर को दाहिना साइड के अंश के साथ गुना करते हैं, तो एक्स का मान कितना निकल गया, बारह निकल गया। अब क्वेश्चन में पूछा गया था कि वह संख्या ज्ञात कीजिए, है ना, तो वह संख्या तो निकल गया, तो लिख देंगे अतः वह संख्या, वह संख्या बारह है। वह संख्या कितना है, वह संख्या बारह है, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, है ना। उम्मीद करते हैं ये दोनों क्वेश्चन को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अगर कहीं भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा, है ना। अगर आपको हमारी video पसंद आता है तो प्लीज़ एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हमारे आने वाले हर एक video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। और अपने दोस्तों के पास Share करना मत भूलिएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल में class eight, nine, ten, J C E R T और N C E R T दोनों का डिटेल से पढ़ाया जाता है, दोनों सब्जेक्ट का, है ना। तो मिलेंगे अगले video में, तब तक सभी लोग अपना अपना ख्याल रखिएगा।